नमस्कार आप सभी का GS Magnet के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो आपका बिहार_पुलिस का एग्ज़ाम है एक अक्टूबर से शुरू हो रहा है और आपका एग्ज़ाम सात अक्टूबर को भी होगा और पंद्रह अक्टूबर को भी होगा, ठीक है। काफ़ी कम समय है अब आपके पास, एग्ज़ाम काफ़ी नियरेस्ट है आपका। तो इसके लिए हम लोग ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी माननीय रोशन आनंद सर के द्वारा चलाए जा रहे ऑफलाइन क्लास के टेस्ट सीरीज के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे और इस सेशन में हम लोग हंड्रेड प्रश्न को सॉल्व करेंगे फुल डिस्कशन के साथ, ठीक है। तो आप सभी लोग इस सेशन के साथ जुड़िए, शुरू से लेकर के अंत तक सौ प्रश्न को सॉल्व कीजिए। देखिए, अगर आप ईमानदारी पूर्वक प्रश्न को सॉल्व करते हैं, याद करते हैं, तो बहुत सारे प्रश्न आपको टेस्ट सीरीज से ही मिलेगा आपके एग्जाम में। बस आपको याद करने पे जोर देना है, बार-बार रिवीजन करना है, ठीक है। तो आइए हम लोग आज के सेशन के प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। प्रश्न पे आने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले घंटी को दबा दीजिए, ताकि कोई भी वीडियो बिहार_पुलिस से संबंधित इस चैनल पर अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर प्राप्त हो सके, ठीक है। तो आइए हम लोग प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। तो आज के टेस्ट का पहला प्रश्न आपके सामने है, प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत का संबंध है। प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत का संबंध आपसे पूछा गया है, आप सभी को बताना है किससे संबंधित है। ध्यान रखिएगा, प्रश्न नंबर एक के लिए जो लोग भी सही जवाब ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं, बिल्कुल आपका सही जवाब है। यानी कि प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत का संबंध है, ध्यान रखिएगा, हिमालय के उत्पत्ति से है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, आज जो हिमालय देख रहे हैं आप, एक समय में यहाँ पर तैंतीस सागर नामक विशाल भूखंड था, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत आपसे पूछा गया है, आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, देखिए दो नंबर प्रश्न क्या है, घाघरा नदी का संगम बिहार के किस जिले में है? यानी कि घाघरा नदी गंगा से आकर के बिहार में कहाँ मिलती है, यही आपसे प्रश्न पूछा गया है। ध्यान रखिएगा, आपके दो नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन बी सारण हो जाएगा, ठीक है। दो नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा, सारण। यहीं से आपसे अगर पूछ ले कि करनाली किस नदी का नाम है, करनाली किस नदी का नाम है, ध्यान रखिएगा घाघरा को ही करनाली नदी भी कहा जाता है या कोरियाल भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कोरियाल या करनाली, दोनों नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, घाघरा का ही है, ठीक है। यहीं पे आपसे पूछ ले कि घाघरा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है, तो ध्यान रखिएगा नेपाल में है। कहाँ है? नेपाल। ध्यान से आप लोग सुनिएगा, नेपाल के तकलाकोट से तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर उत्तर पूरब में मपतातुंग से होता है। कहाँ से होता है?
मपसातुंग, ठीक है, मपसातुंग आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि इसका उद्गम स्थल है। आपसे यही पूछ लिया जाएगा कि घाघरा नदी कहाँ से निकलती है, तो ध्यान रखिएगा नेपाल। कहाँ? नेपाल। और इसकी टोटल लंबाई अगर आपसे पूछ ले आपके एग्जाम में, ध्यान रखिएगा 1080 किलोमीटर है। कितना है? 1080 किलोमीटर है। इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। लेकिन प्रश्न आपसे संगम बिहार में पूछा गया है, दो नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी सारण को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है देखिए तीन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर भारत के विशाल मैदान का उपवर्ग नहीं है? देखिए उपवर्ग कौन नहीं है आप सभी को बताना है। ध्यान रखिएगा उत्तर भारत के विशाल मैदान का जो उपवर्ग है कुल कितना है? चार, आप लोग ध्यान रखिएगा। कौन कौन? तो ब्रह्मपुत्र का मैदान, पंजाब का मैदान, गंगा का मैदान और एक हो जाएगा आपका राजस्थान का मैदान, ठीक है, राजस्थान का मैदान आप लोग ध्यान रखिएगा। बाकी देखिए नहीं पूछा गया है तो आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी को आप लोग ध्यान रखिएगा, प्रायद्वीपीय भारत उत्तर भारत के विशाल मैदान का उपवर्ग नहीं है। आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चार नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस झील से तुलबुल परियोजना संबंधित है? तुलबुल परियोजना किस झील से संबंधित है आप सभी को बताना है। देखिए आपसे एग्जाम में पूछ लिया गया है कि तुलबुल परियोजना किस नदी पर है, तो ध्यान रखिएगा झेलम नदी पर है। किस नदी पर है? अगर नदी पूछ ले तो ध्यान रखिएगा झेलम नदी। कौन सा नदी? झेलम नदी आप लोग ध्यान रखिएगा। जो किस राज्य से संबंधित, तो ध्यान रखिएगा जम्मू कश्मीर, ठीक है, जम्मू कश्मीर आप लोग ध्यान रखिएगा। और देखिए सबसे बड़ी मीठे पानी का झील भी कहाँ है? जम्मू कश्मीर में है, और जिसका नाम क्या है? बुल्लर झील, आप लोग ध्यान रखिएगा। और देखिए तुलबुल परियोजना का संबंध आपसे पूछा गया है, ऑप्शन नंबर एक को ध्यान रखिएगा बुल्लर झील से, ठीक है, बुल्लर झील चार नंबर प्रश्न के लिए आपका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न आपका पांच नंबर है, दक्षिण भारत मानसून के दो शाखा अरब सागर की शाखा तथा बंगाल की खाड़ी की शाखा में विभाजित होने का कारण क्या है? विभाजित होने का कारण आपसे पूछा गया है और आप सभी को बताना है। ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी को भारत की प्रायद्वीपीय आकृति, यानी कि पांच नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है देख लीजिए छह नंबर, भारत में मृदा अपक्षय समस्या निम्न में से किससे संबंधित है? भारत में मृदा अपक्षय समस्या निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ध्यान रखिएगा मृदा अपक्षय समस्या वनोन्मूलन से संबंधित है। वनोन्मूलन आप लोग ध्यान रखिएगा, आपके प्रश्न का सही जवाब केवल दो हो जाएगा जो ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है सात नंबर, इस प्रश्न का सही जवाब आप लोग बताइए क्या होगा। प्रश्न है भारत में निम्नलिखित में से किस प्रकार का वन सर्वाधिक बृहद क्षेत्र में पाया जाता है? सर्वाधिक बृहद क्षेत्र में पाया जाता है, आप सभी से प्रश्न पूछा गया है। ध्यान रखिएगा आपके प्रश्न का सही जवाब उष्णकटिबंधीय अर्ध पर्णपाती वन। और यह प्रश्न आपके बिहार पुलिस के एग्जाम में पूछा जा चुका है, इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। सात नंबर प्रश्न के लिए जो लोग भी ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल आपका सही जवाब है, ठीक है। चलिए आठ नंबर प्रश्न है, पोलावरम सिंचाई परियोजना की नींव किस वर्ष रखी गई थी? देखिए पोलावरम सिंचाई परियोजना की नींव किस वर्ष रखी गई थी आप सभी को बताना है। तो ध्यान रखिएगा इस सिंचाई परियोजना की नींव 26 दिसंबर, ध्यान रखिएगा 26 दिसंबर 2016। और ध्यान रखिएगा पोलावरम सिंचाई परियोजना आंध्र प्रदेश राज्य से संबंधित है, ठीक है, आंध्र प्रदेश राज्य आप लोग ध्यान रखिएगा। और आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए नौ नंबर, हरित खेती में सन्निहित है। हरित खेती में क्या सन्निहित है आप सभी को बताना है। ध्यान रखिएगा नौ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब आपका क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, जैविक खेती एवं बागवानी पर जोर, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए नौ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर दस नंबर, डोलामाइट मिश्रण है। डोलामाइट किसका मिश्रण है आप सभी को बताना है। ध्यान रखिएगा चूना पत्थर और मैग्नीशियम का मिश्रण है। डोलामाइट किसका मिश्रण है, तो चूना पत्थर और मैग्नीशियम, आप लोग ध्यान रखिएगा। दस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर, बिहार में निम्नलिखित में से कौन सिल्क वस्त्र उत्पादक केंद्र है? बिहार में सिल्क वस्त्र का उत्पादक केंद्र आपसे प्रश्न में पूछा गया है। बिहार में आपका बिहार पुलिस का एग्जाम होना है और आपके एग्जाम के लिए बिहार से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। भागलपुर ग्यारह नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा, आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा। देखिए अगला प्रश्न है आपका, देखिए तेरह नंबर, वियंतियान किस देश की राजधानी है? और देखिए बिहार पुलिस के लिए मैं स्पेशल विविध का जो प्रश्न आप सभी को सॉल्व कराया हूं उसमें इस प्रश्न को हम सॉल्व कराए हैं, जिसमें वियतनाम का भी राजधानी बताया है, लाओस का भी, कंबोडिया का भी और जॉर्डन का भी बताया है। लेकिन टेस्ट सीरीज में वियंतियान पूछा गया है, ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी लाओस हो जाएगा। लाओस की राजधानी कहाँ है? वियंतियान, आप लोग ध्यान रखिएगा। यहीं पे अगर आपसे पूछ ले वियतनाम की राजधानी कहाँ है, तो याद कीजिए हनोई बताए थे। क्या बताए थे? हनोई, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। और जॉर्डन की राजधानी कहाँ बताए थे? तो अमान बताए थे। कहाँ बताए थे? अमान, आप लोग ध्यान रखिएगा। और मैं चाहूँगा कि कंबोडिया की राजधानी आप सभी लोग कमेंट में बताइए, ठीक है।
चलिए अगला प्रश्न क्या है, चौदह नंबर। देखिए विश्व की सबसे लंबी मीठे जल की झील कौन सी है? देखिए ऐसे प्रश्न में आप सभी लोग फंस जाते हैं। यहाँ लंबी पूछा गया है और एक बड़ी झील भी है। क्या है? एक बड़ी मीठे पानी की भी झील है और एक लंबी झील है। तो देखिए प्रश्न में लंबा पूछा गया है, यानी कि लंबी मीठे पानी का झील पूछा गया है। टांगानिका झील आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी। लंबा पूछेगा तो टांगानिका झील हो जाएगा, जिसकी लंबाई कितना है तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि 660 किलोमीटर है। कितना है? 660 किलोमीटर है। लेकिन बड़ी पूछ ले, बड़ी मीठे पानी का झील पूछ ले तो सुप्रिय झील हो जाएगा, ठीक है। सुप्रिय झील का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, लेकिन लंबा पूछा है, ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है, देखिए पंद्रह नंबर, पेंटागोनिया मरुस्थल अवस्थित है। पेंटागोनिया किस महादेश में अवस्थित मरुस्थल है, आप सभी से प्रश्न पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा, दक्षिणी अमेरिका। दक्षिणी अमेरिका में कौन सा मरुस्थल स्थित है, तो पेंटागोनिया आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, पेंटागोनिया आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपसे देखिए, अगर आपसे स्थान पूछ लेना तो ध्यान रखिएगा अर्जेंटीना और चिली के क्षेत्र, अर्जेंटीना और चिली के क्षेत्र आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। लेकिन देखिए यहाँ पर मरुस्थल देकर के महादेश का नाम दिया गया है, तो दक्षिण अमेरिका आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। सोलह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा आगम नहीं है? कौन सा आगम नहीं है आपसे पूछ लिया गया है, ध्यान रखिएगा कथावस्तु। कथावस्तु आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है, सत्रह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पाई स्थल भारत में नहीं है? हड़प्पाई स्थल कौन सा भारत में नहीं है आप सभी से पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा यानी कि आलमगीरपुर कहाँ है, तो यूपी में है। आलमगीरपुर कहाँ है, यूपी में है। कालीबंगन कहाँ है, तो ध्यान रखिएगा कालीबंगन आपका यानी कि राजस्थान में हो जाएगा। कहाँ हो जाएगा, राजस्थान, आप लोग ध्यान रखिएगा। बनवाली कहाँ है, बनवाली कहाँ है, ध्यान रखिएगा आप लोग, हरियाणा में है। बनमाली कहाँ है, हरियाणा में है, इस बात को ध्यान रखिएगा। यहीं पर देखिए भारत में नहीं पूछा गया है, सुतका गेंडोर आप लोग ध्यान रखिएगा कहाँ है, पाकिस्तान में है, ठीक है। पाकिस्तान आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। लेकिन देखिए पाकिस्तान में स्थित हड़प्पाई स्थल का नाम दिया गया है सुतका गेंडोर, तो सुतका गेंडोर पाकिस्तान में है, भारत में नहीं पूछा गया है। तो देखिए सुतका गेंडोर ही भारत में नहीं है, कहाँ है, पाकिस्तान देश में है। तो सत्रह के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है अठारह नंबर, मौर्य काल में संस्था से तात्पर्य है। मौर्य काल में संस्था से तात्पर्य क्या है आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि गुप्तचर। गुप्तचर क्या था, तो एक संस्था था, ठीक है। आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा।
चलिए 19 नंबर प्रश्न है, चोल काल में नरगम था। चोल काल में नरगम क्या था आप सभी से पूछा गया है। ध्यान रखिएगा, व्यापारियों की एक क्या थी, सभा थी, व्यापारियों की सभा। 19 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी को आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए 20 नंबर, दिलवाड़ा के जैन मंदिर का निर्माण किस वंश के शासक के द्वारा करवाया गया था? किसके द्वारा करवाया गया था आप सभी से पूछा गया है। इस प्रश्न के लिए ऑप्शन आप लोग देख लीजिए। देखिए इस प्रश्न के लिए ऑप्शन आपके सामने दिया गया है। ऑप्शन ए में दिया गया है परमार वंश, बी में दिया गया है सोलंकी वंश, सी में दिया गया है चंदेल वंश और डी में दिया गया है चौहान वंश। 20 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब बताना है कि क्या होगा इसके लिए सही जवाब। तो ध्यान रखिएगा आपके प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी सोलंकी वंश हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सोलंकी वंश, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ध्यान रखिएगा दिलवाड़ा के जैन मंदिर का निर्माण भीम प्रथम के जो सामंत थे, यानी कि भीम प्रथम के जो सामंत बीमल थे, इन्होंने ही दिलवाड़ा के जैन मंदिर का निर्माण करवाया था, ठीक है। तो आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। 21 नंबर प्रश्न है, देखिए प्रश्न को, नील नदी का युद्ध किनके बीच हुआ था? नील नदी का युद्ध किनके बीच हुआ था? तो ध्यान रखिएगा फ्रांस और ब्रिटेन के बीच हुआ था। 21 के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपका 22 नंबर है, देखिए प्रश्न को पढ़ लीजिए। प्रथम विश्व युद्ध में धुरी राष्ट्र का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? देखिए धुरी राष्ट्र पूछा गया है, ध्यान रखिएगा धुरी राष्ट्र का नेतृत्व जर्मनी ने किया था। यानी कि 22 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। इससे संबंधित कुछ और महत्वपूर्ण पॉइंट आप लोगों को ध्यान रखना है। पूछ लिया जाता है आपके एग्जाम में कि प्रथम विश्व युद्ध जो था कब शुरू हुआ था, तो ध्यान रखिएगा 1914 में शुरू हुआ था और 1918 तक चला था, ठीक है। और संपूर्ण विश्व जो था प्रथम विश्व युद्ध में ही दो गुटों में बट चुका था। एक मित्र राष्ट्र, ध्यान दीजिएगा प्रश्न यहाँ से पूछा जाता है और पूछा गया है, एक मित्र राष्ट्र और एक क्या बटा था, धुरी राष्ट्र, ठीक है। अब देखिए मित्र राष्ट्र में कौन कौन से देश शामिल थे आपसे पूछ लिया जाता है आपके एग्जाम में। तो मित्र राष्ट्र में इंग्लैंड शामिल था, जापान शामिल था, ठीक है, इंग्लैंड, जापान, यूएसए शामिल था, रूस आपका शामिल था, ठीक है, फ्रांस भी मित्र राष्ट्र में ही शामिल था, ठीक है। और देखिए धुरी राष्ट्र में भी पूछ लिया था, लिया जाता है कि कौन कौन से देश शामिल था, तो ध्यान रखिएगा हंगरी शामिल था। कौन शामिल था? हंगरी का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, धुरी राष्ट्र में शामिल था। ऑस्ट्रिया धुरी राष्ट्र में शामिल था, ठीक है, तुर्की भी धुरी राष्ट्र में ही शामिल था और इटली भी धुरी राष्ट्र में शामिल था। इसके साथ साथ एक और देश था जिसका नाम क्या था, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, बुल्गारिया भी क्या था? धुरी राष्ट्र में शामिल था, यानी कि बुल्गारिया देश भी किस में शामिल था? धुरी राष्ट्र में शामिल था। तो आप लोग धुरी राष्ट्र और मित्र राष्ट्र में शामिल देशों का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, एग्जाम में आपसे प्रश्न पूछ लिया जाता है। लेकिन देखिए यहाँ से पूछा गया है कि धुरी राष्ट्र का नेतृत्व किसने किया था, तो जर्मनी, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है तेईस नंबर, मुगल काल में हमजानामा से तात्पर्य है। देखिए मुगल काल में हमजानामा से तात्पर्य आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। तेईस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब चित्रकला, क्या हो जाएगा? चित्रकला तेईस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए चौबीस नंबर प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों में सर्वाधिक स्थायी सेना किसके पास था? सर्वाधिक स्थायी सेना किसके पास था आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा सर्वाधिक अस्थायी सेना अलाउद्दीन खिलजी के पास था, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी के पास था। और देखिए अलाउद्दीन खिलजी ने अपने सेना को नगद वेतन देना शुरू किया था, इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। यहीं से आपसे पूछ लिया जाए बाजार नियंत्रण प्रणाली किसने शुरू किया, तो ध्यान रखिएगा अलाउद्दीन खिलजी ने ही शुरू किया, ठीक है। तो 24 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका 25 नंबर, देखिए प्रश्न को पढ़िए, निम्नलिखित में से किस वायसराय ने पृथक रूप से भारत में पहली बार सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना किया? देखिए सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना ऑप्शन नंबर एक को ध्यान रखिएगा लॉर्ड डलहौजी ने किया था, ठीक है। और इसी के समय में भारत में रेल चला था, इस बात को भी ध्यान रखिएगा, कब? अठारह सौ तिरपन में, ठीक है, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग। और देखिए लॉर्ड डलहौजी का शासनकाल भी आप लोग ध्यान रखिएगा 1848 से लेकर के 1848 से लेकर के अठारह यानी कि 1856 तक था। कब तक था? 1856 तक था, आप लोग ध्यान रखिएगा। और देखिए 25 के लिए सही जवाब option number A Lord Dalhousie का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए 26 नंबर प्रश्न है, रंजीत सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? रंजीत सिंह का जन्म कहाँ हुआ था आपसे प्रश्न पूछा गया है, आप सभी को बताना है। तो ध्यान रखिएगा रंजीत सिंह का जन्म 1780 में गुजरवाला में हुआ था, यानी कि गुजरवाला में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। आपका देखिए 27 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन महालवाड़ी व्यवस्था से संबंधित नहीं है? देखिए महालवाड़ी व्यवस्था से संबंधित नहीं पूछा गया है, तो मार्टिन बर्ड महालवाड़ी व्यवस्था से संबंधित है, जेम्स टॉमसन भी संबंधित है, हॉल्ट मैकेंजी भी संबंधित है। वही बात किया जाए जेम्स लायल का, तो ध्यान रखिएगा यह महालवाड़ी व्यवस्था से संबंधित नहीं है, नहीं पूछा है। आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा। यहीं से पूछ ले महालवाड़ी व्यवस्था का प्रारंभ कब हुआ, तो ध्यान रखिएगा 1822 में हुआ था, ठीक है, 1822 आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है 28 नंबर, भारतीय सुधार संघ के संस्थापक रहे हैं, कौन रहे हैं भारतीय सुधार संघ के संस्थापक, आप सभी को बताना है। तो केशव चंद्र सेन का नाम ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी 28 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा, ठीक है। ये अगला प्रश्न है 29 नंबर, गांधी इरविन समझौता को किस कांग्रेसी नेता ने भारत के संवैधानिक इतिहास में एक युग प्रवर्तक घटना कहा है?
ध्यान दीजिएगा, गांधी इरविन समझौता कब हुआ तो ध्यान रखिएगा पूछा जाता है 1931 में हुआ, ठीक है। और देखिए इसको जो भारत के संवैधानिक इतिहासकार जिन्होंने युग प्रवर्तक की घटना कहा है उनका नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी के एम मुंशी ने कहा है। ऑप्शन नंबर बी होगा 29 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। 30 नंबर प्रश्न है, पख्तून पत्रिका का संबंध किस आंदोलन से है? देखिए पख्तून पत्रिका का संबंध किस आंदोलन से आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ था? 1930 में हुआ था, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। 30 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर ए होगा, ध्यान रखिएगा। 31 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी महिला संविधान सभा की सदस्य नहीं रही है? देखिए संविधान सभा की सदस्य नहीं रही है तो ध्यान रखिएगा संविधान सभा में कुल 15 महिला सदस्य थी, यानी कि महिला सदस्यों की संख्या कितना था तो 15 आप लोग ध्यान रखिएगा। नहीं पूछा गया है आपके प्रश्न का सही जवाब अरुणा आसफ अली का नाम ध्यान रखिएगा, ठीक है। यानी कि 31 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा। वही बात किया जाए हंसा मेहता का, मालती चौधरी का, विजय लक्ष्मी पंडित का, तो ध्यान रखिएगा ये लोग भारतीय संविधान सभा में सम्मिलित थे, ठीक है। नहीं पूछा है आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा। 32 नंबर प्रश्न है, भारत में महालेखा परीक्षक का प्रावधान भारत शासन अधिनियम 1919 में किया गया था, इसकी नियुक्ति का अधिकार किसके पास था, यानी कि किसे प्राप्त था इसे नियुक्ति का अधिकार? तो ध्यान रखिएगा इसे नियुक्ति का अधिकार जो प्राप्त यानी कि प्राप्त था भारत के सचिव का था। ऑप्शन नंबर बी बत्तीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर तैंतीस नंबर, भारतीय संविधान की प्रस्तावना की भाषा को किस देश से ग्रहण किया गया? देखिए प्रस्तावना की भाषा ध्यान रखिएगा ऑस्ट्रेलिया से ग्रहण किया गया है। कहाँ से? ऑस्ट्रेलिया। तैंतीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी को आप लोग ध्यान रखिएगा। चौंतीस नंबर प्रश्न है, केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण का अध्यक्ष कौन होता है? कौन होता है अध्यक्ष? एक ऑप्शन आपके सामने है और तीन ऑप्शन बाकी है, मैं दिखा देता हूं, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए चौंतीस नंबर प्रश्न के लिए ऑप्शन बी उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश, सी उच्च न्यायालय का न्यायाधीश और डी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। बताइए चौंतीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा उच्च न्यायालय का न्यायाधीश हो जाएगा चौंतीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका पैंतीस नंबर, राज्यपाल के संबंध में कौन सा विकल्प सही नहीं है? कौन सा विकल्प मतलब गलत है? तो ध्यान दीजिए ऑप्शन ए में दिया गया है वह राज्य विधान परिषद का सदस्य चुने जाने का योग्य हो। देखिए विधान परिषद का सदस्य चुने जाने की योग्यता नहीं रखता हो, विधान सभा के सदस्य चुने जाने का योग्यता रखता हो, यह कथन सही होना चाहिए। विधान परिषद वाला आपका गलत है, यानी कि ऑप्शन ए गलत है।
बी में दिया गया है वह 35 वर्ष की उम्र का हो, बिल्कुल सही है। सी में है वह राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य को उसके पद से नहीं हटा सकता है, यह भी सही है। सी भी सही है, बी भी सही है। गलत पूछा है, ऑप्शन नंबर ए होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। चलिए अगला प्रश्न है आपका, देखिए 36 नंबर, संघ राज्य क्षेत्र के लिए उच्च न्यायालय का प्रावधान किस विभाग में निहित है? किस भाग, सॉरी भाग में निहित है, आप सभी को बताना है। देखिए 36 के लिए भाग पूछा गया है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, भाग 8 में निहित है। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। चलिए 37 नंबर प्रश्न है, मौलिक अधिकारों पर युक्ति युक्त प्रतिबंध राज्य लगा सकता है, परंतु प्रतिबंध का कारण उचित है या नहीं, इसका निर्धारण कौन करता है, आप सभी को बताना है। तो देखिए इसका निर्धारण जो करता है, ध्यान रखिएगा, न्यायालय करता है। कौन करता है? न्यायालय। आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, सैंतीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। अड़तीस नंबर प्रश्न आपके सामने है, भारत है एक, भारत क्या है आप सभी से पूछा गया है। तो ध्यान रखिएगा, भारत विनाशी राज्यों का अविनाशी संगठन है, विनाशी राज्यों का अविनाशी संगठन है। ऑप्शन नंबर बी अड़तीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा। उनतालीस नंबर प्रश्न है, भारत के समुद्र पारीय नागरिक ओसीआई में निम्न में से किस देश के नागरिक शामिल नहीं हो सकते हैं? किस देश के नागरिक शामिल नहीं हो सकते हैं, आप सभी को बताना है। नागरिकता से संबंधित प्रश्न है और इस प्रश्न के लिए सही जवाब बांग्लादेश हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए चालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संसद को यह शक्ति प्रदान करता है कि वह अस्पृश्यता के आचरण हेतु दंड की विधि का निर्माण करे? दंड की विधि का निर्माण करे, आप सभी को बताना है। तो देखिए 40 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, अनुच्छेद 35 आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है, इकतालीस नंबर, भारत के उपराष्ट्रपति को पदयुक्त करने संबंधित प्रस्ताव प्रस्तावित किया जा सकता है। देखिए राष्ट्रपति को हटाने के लिए ध्यान रखिएगा किसी भी सदन में लाया जाता है प्रस्ताव, यानी कि महाभियोग लगाया जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखिए उपराष्ट्रपति पूछा गया है ना, तो इसके लिए केवल राज्यसभा में हो, क्या हो, राज्यसभा में प्रस्ताव लाया जाएगा तभी राष्ट्रपति हटाए जाएंगे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इकतालीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा, ध्यान रखिएगा। चलिए बयालीस नंबर प्रश्न है, लोक अदालतों के निर्णय के खिलाफ अपील की जा सकती है, किस प्रकार के न्यायालय में अपील किया जा सकता है आपसे पूछा गया है। ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के लिए सही जवाब क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर डी होगा। क्या होगा? डी, इनमें से कोई नहीं। ध्यान रखिएगा आप लोग, लोक अदालतों के निर्णय के खिलाफ अपील करने का अधिकार किसी भी न्यायालय में नहीं है। तो आपके प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा, ठीक है, यानी कि अपील नहीं किया जा सकता है। तैंतालीस नंबर प्रश्न है आपके सामने, देख लीजिए। राज्य विधानसभा के विघटन की शक्ति किसमें निहित होती है? किसमें निहित होती है आपसे पूछा गया है। ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी राज्यपाल में निहित होता है। किसमें निहित होता है? राज्यपाल। आपके प्रश्न का सही जवाब होगा तैंतालीस नंबर प्रश्न के लिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चौवालीस नंबर प्रश्न है, प्राकलन समिति का गठन किस वर्ष किया गया? प्राकलन समिति का गठन आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा 1950 में किया गया था। ऑप्शन नंबर डी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए पैंतालीस नंबर, राष्ट्रीय पंचांग में नौ वर्ष का आरंभ किस माह से होता है? यानी कि राष्ट्रीय पंचांग का पहला महीना का नाम आपसे पूछा गया है। ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी चैत होता है, जबकि अंतिम महीना का नाम आप सभी को बताना है, मैं पिछले सेशन में आपको बताया हूं, ठीक है। कमेंट में सभी लोग बताइएगा अंतिम महीना का नाम क्या है, आपके एग्जाम में पूछा जाता है प्रश्न, ध्यान रखिएगा। छियालीस नंबर प्रश्न है, फेडरेशन कप का संबंध किस खेल से है? फेडरेशन कप का संबंध आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा फेडरेशन कप का संबंध बास्केटबॉल से है। ऑप्शन नंबर ए होगा छियालीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, हॉकी किस परिषद में खेला जाता है? हॉकी किस परिषद में खेला जाता है? सैंतालीस नंबर प्रश्न के लिए ऑप्शन आपके सामने है। ऑप्शन ए में है पिच पे, बी में है फील्ड, सी में है बोर्ड और डी में है फुल। बताइए किस पे खेला जाता है? तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी फील्ड पर खेला जाता है। किस पे? फील्ड, आप लोग ध्यान रखिएगा। अड़तालीस नंबर प्रश्न है, सरकारी नियंत्रण को शिथिल या समाप्त करने की क्रियाविधि है। क्रियाविधि आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। जो लोग भी इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन डी उदारीकरण बता रहे हैं, बिल्कुल आपका सही जवाब है, ठीक है। चलिए उनचास नंबर प्रश्न है, राज्य कोषीय घाटे को नियंत्रित किया जाता है। राज्य कोषीय घाटे को नियंत्रित किया जाता है, ध्यान रखिएगा। सार्वजनिक व्यय कम करके बिल्कुल सही है, राजस्व में वृद्धि करके यह भी सही है, सब्सिडियों का युक्तिकरण से यह भी सही है, यानी कि तीनों सही है नियंत्रण करने का राजकोषीय घाटे को। तो ऑप्शन नंबर डी आपके उनचास नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए पचास नंबर प्रश्न क्या है, देखिए प्रश्न को पढ़िए। नकदी लेन देन सिद्धांत के प्रतिपादक है। नकदी लेन देन सिद्धांत के प्रतिपादक का नाम पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। इस प्रश्न के लिए जो लोग भी सही जवाब ऑप्शन नंबर बी फिशर बता रहे हैं, बिल्कुल ऑप्शन बी पचास नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए आगे के प्रश्न अब साइंस से है, देखिए कितना इजी प्रश्न है। इक्यावन नंबर बिहार_पुलिस में पूछा गया प्रश्न है, विद्युत धारा का एसआई मात्रक आपसे पूछा गया है। विद्युत धारा का एसआई मात्रक ऑप्शन सी एम्पियर होता है। क्या होता है? एम्पियर होता है। केल्विन किसका होता है? तो ताप का होता है। सेल्सियस भी ताप ही का होता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए बावन नंबर प्रश्न है, ऊंचाई बढ़ने पर स्थितिज ऊर्जा का मान आपको बताना है, घटता है, बढ़ता है, क्या होता है? तो ध्यान रखिएगा बावन नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, यानी कि बढ़ता है। क्या होता है? बढ़ता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है, देखिए यहाँ पर तिरपन नंबर, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक जी का प्रायोगिक मान सर्वप्रथम प्रस्तुत किया था, किसने प्रस्तुत किया था आप सभी को बताना है। तो देखिए इसको प्रस्तुत करने का काम आप लोग ध्यान रखिएगा। तिरपन के लिए सही जवाब हेनरी कैवेंडिश ने किया था। और ध्यान दीजिए, मैं स्पेशल यानी कि फिजिक्स का जो आपका सेशन लिया था, यानी कि डेढ़ सौ प्रश्नों का, उसमें जी का मान भी मैं बताया था और इसका प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था वह भी बताया था। तो ध्यान दीजिए इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी को आप लोग ध्यान रखिएगा। चौवन नंबर प्रश्न है, उत्प्लावक बल द्रव में डूबी पिंड के किस राशि पर निर्भर करता है? किस राशि पर निर्भर करता है? ध्यान रखिएगा, यानी कि घनत्व पर निर्भर करता है, आयतन दोनों पर निर्भर करता है। ऑप्शन नंबर डी ए तथा बी दोनों हो जाएगा इस प्रश्न के लिए सही जवाब। पचपन नंबर प्रश्न है, ध्वनि का वह लक्षण जिसके कारण समान तीव्रता तथा समान तरत्व की ध्वनियों में अंतर प्रतीत होता है डैश कहलाता है, यानी कि क्या कहा जाता है। देखिए प्रश्न को एक बार और आप लोग पढ़ लीजिए जिससे प्रश्न आपका क्लियर हो जाए। और पचपन के लिए सही जवाब जो लोग भी ऑप्शन सी बता रहे हैं गुणता, बिल्कुल आपका सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए छप्पन नंबर प्रश्न है, द्रव के तापमापी में प्रयोग किया जाता है। द्रव के तापमापी में किसका प्रयोग किया जाता है? तो ध्यान दीजिएगा, काफी इजी प्रश्न है। ऑप्शन नंबर एक को ध्यान रखिएगा, एल्कोहल। किसका प्रयोग किया जाता है? एल्कोहल आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका संतावन नंबर। देखिए प्रश्न को पढ़िए, यदि थर्मस में भरी चाय को तेजी से हिलाया जाए तो वह गर्म हो जाती है, क्यों? क्या कारण है कि थर्मस में रखी चाय गर्म हो जाती है हिलाने के बाद? तो ध्यान रखिएगा, कारण आपसे पूछा गया है, उष्मा बाहर नहीं निकलती है। उष्मा क्या होती है? बाहर नहीं निकलती है। ऑप्शन नंबर ए होगा संतावन नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है अंठावन नंबर, स्नेल के नियम का संबंध किससे है? तो प्रकाश से है। किससे है? प्रकाश से है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा अंठावन नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब, ठीक है। और ध्यान रखिएगा स्नेल का नियम क्या होता है? तो साइन आई बटा क्या होता है? साइन आर होता है, ठीक है। साइन आई बटा साइन आर होता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। अंठावन के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
अगला प्रश्न है उनसठ नंबर, चुंबक का खोज किसके द्वारा किया गया था? देखिए चुंबक का खोज पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा option number B William Gilbert के द्वारा किया गया, ठीक है। जबकि आपसे पूछ ले चुंबकीय प्रेरण का खोज किसने किया था, तो ध्यान रखिएगा ऑस्ट्रेड ने किया था। किसने किया था? ऑस्ट्रेड। लेकिन चुंबक पूछा गया है, ऑप्शन नंबर बी आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। साठ नंबर प्रश्न है, किसी नाभिक का स्थायित्व निर्भर करता है उसमें उपस्थित किसके उपस्थिति से नाभिक का स्थायित्व निर्भर करता है? तो ध्यान रखिएगा साठ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब क्या होगा, दो ऑप्शन और भी है, देख लीजिए आप लोग। ऑप्शन सी में है प्रोटॉन न्यूट्रॉन के अनुपात पर, तो ध्यान रखिएगा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के अनुपात पर ही निर्भर करता है। ऑप्शन नंबर सी साठ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा। इकसठ नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से रासायनिक यौगिक कौन सा है? रासायनिक यौगिक कौन सा है आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा रासायनिक यौगिक पूछा गया है तो अमोनिया आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी इकसठ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए बासठ नंबर, परमाणु विखंडन डैश की प्रक्रिया है। परमाणु विखंडन किसकी प्रक्रिया है? तो एक भारी परमाणु नाभिक के उपखंड, ऑप्शन नंबर डी होगा बासठ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब, ठीक है। चलिए तिरसठ नंबर प्रश्न है, एक घोल किसकी कोलाइडी विलयन होता है? एक घोल किसकी कोलाइडी विलयन होता है आपसे पूछा गया है। और देखिए द्रव में द्रव का विलयन होता है, द्रव में द्रव तिरसठ नंबर प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर ए होगा सही जवाब। चौसठ नंबर प्रश्न है, परम शून्य ताप का तात्पर्य है। परम शून्य ताप का तात्पर्य आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा वह ताप जिस पर सभी आणविक गति बंद हो जाती है उसे क्या कहा जाता है? परम शून्य ताप कहा जाता है। चौसठ के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है पैंसठ नंबर, आवर्त सारणी में न्यूनतम क्रियाशील तत्व, न्यूनतम क्रियाशील तत्व आपसे पूछा गया है। और देखिए न्यूनतम क्रियाशील तत्व क्या हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग पैंसठ के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा, उत्कृष्ट गैस, उत्कृष्ट गैस का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा पैंसठ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। छियासठ नंबर प्रश्न है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा कैल्शियम सल्फेट हाइड्रेट हो जाएगा इसका रासायनिक नाम। सूत्र पूछ ले तो ध्यान रखिएगा S sorry C A S O four into one बटा टू एच टू ओ आप लोग ध्यान रखिएगा रासायनिक सूत्र इसका, ठीक है। चलिए सड़सठ नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे भारी है? सबसे भारी धातु आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा सबसे भारी धातु का नाम, सॉरी सबसे भारी धातु कौन सा हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा आपका यानी कि सड़सठ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब सोना हो जाएगा। सोना का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, इसका संकेत होता है ए यू होता है, चांदी का ए जी होता है, लोहा का एफ ई होता है, तांबा का सी यू होता है, कॉपर आप लोग ध्यान रखिएगा।
सड़सठ के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। चलिए अड़सठ नंबर प्रश्न है, व्यापारिक स्तर पर मीथेन प्राप्त किया जाता है। व्यापारिक स्तर पर मीथेन किस प्रक्रिया के द्वारा प्राप्त किया जाता है आपको बताना है। ध्यान रखिएगा, एल्यूमिनियम कार्बाइड पर जल की प्रक्रिया से क्या प्राप्त होता है? व्यापारिक मीथेन प्राप्त होता है। यानी कि अड़सठ के लिए सही जवाब आपका क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी आप लोग ध्यान रखिएगा, सही जवाब होगा इसका। उनहत्तर नंबर प्रश्न है, नायलॉन बनाई जाती है, नायलॉन किससे बनाई जाती है? तो नायलॉन जो बनाई जाती है ध्यान रखिएगा पॉलीएमाइड से बनाई जाती है। पॉलीएमाइड आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। चलिए सत्तर नंबर प्रश्न है, कोयला निर्माण का अंतिम अवस्था, कोयला निर्माण का अंतिम अवस्था क्या कहलाता है? तो देखिए अंतिम अवस्था पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, सत्तर के लिए सही जवाब क्या होगा? ध्यान रखिएगा एंथ्रासाइट हो जाएगा। इसमें कार्बन की मात्रा ध्यान रखिएगा नब्बे से अंठानवे प्रतिशत होता है, ठीक है। वही प्रथम अवस्था अगर आपसे पूछ ले तो ध्यान रखिएगा पीट, पीट हो जाएगा प्रथम अवस्था, अंतिम हो जाएगा एंथ्रासाइट, ठीक है। तो देखिए अंतिम पूछा है, ऑप्शन नंबर डी को आप लोग ध्यान रखिएगा। प्रश्न है देखिए इकहत्तर नंबर, पर्णहरित क्लोरोप्लास्ट का नामकरण किस वैज्ञानिक के द्वारा किया गया? देखिए नामकरण पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा अठारह सौ तिरासी में स्थिम्पर होना चाहिए यहाँ पर, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी होगा इस प्रश्न का सही जवाब। यहीं पे आपसे पूछ ले कि जीई फेलेड ने किसका खोज किया, तो ध्यान रखिएगा लाइसोसोम, किसका? लाइसोसोम, ध्यान रखिएगा। लेकिन देखिए पर्णहरित पूछा गया है, ऑप्शन नंबर बी होगा इकहत्तर नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। अगला प्रश्न है बहत्तर नंबर, परागकण डैश है, परागगण डैश है, परागगण पूछा गया है, कर्ण मत पढ़िएगा, परागण पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा बहत्तर नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन सी, पराग कोश से स्टिग्मा तक पराग का संचार, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बहत्तर नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा। चलिए तिहत्तर नंबर प्रश्न को पढ़िए, काफी इजी प्रश्न है। सौर ऊर्जा का अधिकतम योगीकरण किसके द्वारा होता है? किसके द्वारा होता है? तो ध्यान रखिएगा हरे पौधे आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। तिहत्तर नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चौहत्तर नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन नहीं है? पादप हार्मोन कौन नहीं है आपसे पूछा गया है। ध्यान रखिएगा इंसुलिन एक प्रकार का पादप हार्मोन नहीं है, ठीक है, पादप हार्मोन नहीं है, ध्यान रखिएगा। बाकी एथिलीन, जिब्रेलिन क्या है? पादप हार्मोन है। साइटोकाइनिन क्या है? पादप हार्मोन है, ठीक है, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। यह जंतु से संबंधित है इंसुलिन, ठीक है ना, पादप से संबंधित नहीं है। चौहत्तर के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है।
चलिए 75 नंबर प्रश्न है, देखिए प्रश्न को, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र का सबसे सही विवरण है। सबसे सही विवरण आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। सतत विकास का अध्ययन स्थल 75 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए 76 नंबर प्रश्न है, पैतृक गुणों के संचरण के लिए उत्तरदायी जीन को एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में पहुंचाने का काम किसके द्वारा किया जाता है? किसके द्वारा किया जाता है? देखिए 76 नंबर प्रश्न काफ़ी इजी है और गुणसूत्र इस प्रश्न का सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है, देखिए 77 नंबर, दैत्याकार समुद्री घास है एक, दैत्याकार समुद्री घास है एक, क्या है? जीवाणु है, कवक है, प्रोटोजोआ है, शैवाल है, क्या है बताना है आप सभी को। तो ध्यान रखिएगा 77 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि शैवाल है। क्या है? शैवाल, आप लोग ध्यान रखिएगा। 78 नंबर प्रश्न है, मानव शरीर का रक्त बैंक किसे कहा जाता है? तो रक्त बैंक जो कहा जाता है प्लीहा को कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। 78 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक है। चलिए 79 नंबर प्रश्न है, गल ग्रंथि, ठीक है, थायराइड का कार्य क्या है? थायराइड का कार्य आप सभी से पूछा गया है। देखिए थायराइड का जो कार्य है, ध्यान रखिएगा, उपापचय का नियंत्रण, उपापचय का नियंत्रण ऑप्शन नंबर सी उनासी नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा, ठीक है। 80 नंबर प्रश्न है, प्रथम मानव हृदय का प्रत्यारोपण किस वर्ष किया गया था? किस वर्ष किया गया था? ध्यान रखिएगा 1967 में किया गया था, ऑप्शन नंबर ए 80 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा। 81 नंबर प्रश्न है, वर्तमान समय में लोकपाल के अध्यक्ष, यानी कि लोकपाल के अध्यक्ष करेंट अफेयर के प्रश्न है, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपको रट जाना है करेंट अफेयर इस सेट का, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा लोकपाल अध्यक्ष आपसे पूछ लिया गया है, तो क्या होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब? तो ध्यान रखिएगा प्रदीप कुमार मोहंती का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा इस प्रश्न का सही जवाब। 82 नंबर प्रश्न है, हाल ही में भारतीय ओलंपिक संघ के पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो ध्यान रखिएगा पीटी उषा बनी है, ऑप्शन नंबर डी 82 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है 83 नंबर, हाल ही में विहान मेला 2023 कहाँ आयोजित हुआ? कहाँ आयोजित हुआ? ध्यान रखिएगा ओडिशा, ऑप्शन नंबर सी 83 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब हो जाएगा। 84 नंबर प्रश्न है, किस राज्य की सरबती गेहूं को 2023 का जीआई टैग मिला है? जीआई टैग से आपके एग्जाम में एक प्रश्न रहेगा, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए तो इस प्रश्न के लिए सही जवाब ध्यान रखिएगा मध्य प्रदेश आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। 85 नंबर प्रश्न है, हाल ही में जुलाई 2023 में ओमान चांडी का निधन हो गया, इसका संबंध, देखिए ओमान चांडी का संबंध का अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, ऑप्शन नंबर सी को राजनीति से था। किससे? राजनीति आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। रखिएगा छियासी नंबर प्रश्न जी ट्वेंटी से है और काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। 2023 जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत ने किया है, नई दिल्ली में हुआ है, ठीक है। और देखिए इसका थीम आपसे पूछा गया है, क्या पूछा गया है? थीम आपसे पूछा गया है, तो ध्यान दीजिएगा थीम क्या है 2023 में जी ट्वेंटी का। तो ध्यान से आप लोग इस प्रश्न को याद रखिएगा, एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य। ऑप्शन नंबर ए होगा छियासी नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब, ठीक है। सतासी नंबर प्रश्न है, सुरक्षा बांड 2023 युद्धाभ्यास में कौन सा देश शामिल नहीं है? कौन सा देश शामिल नहीं है, यानी कि गलत पूछा है, तो ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग, ऑप्शन नंबर डी भारत शामिल नहीं है, ऑप्शन नंबर डी होगा सतासी नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। अठासी नंबर प्रश्न है, ऑपरेशन मर्यादा किस राज्य की पुलिस के द्वारा चलाया गया? किस राज्य के पुलिस के द्वारा ऑपरेशन मर्यादा चलाया गया आपसे पूछा गया है। ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, अठासी के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा, उत्तराखंड, ठीक है, उत्तराखंड आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। चलिए अगला प्रश्न है आपका नवासी नंबर, हाल ही में भारत की बारहवीं महारत्न कंपनी कौन बनी है? बारहवीं महारत्न कंपनी ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, ग्रामीण विद्युतीकरण निगम, ठीक है। नवासी नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। चलिए नब्बे नंबर प्रश्न है, एक ही में चर्चा में रहा ऐरावत क्या है? ऐरावत क्या है आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा सुपर कंप्यूटर है। क्या है? Super computer, option number C होगा नब्बे नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। इक्यानवे नंबर प्रश्न है, हाल ही में anti tank guided missile Amogha three का सफल परीक्षण किया है। तो देखिए इसका सफल परीक्षण आप लोग ध्यान रखिएगा, option number D Bharat Dynamics यानी कि बी डी डब्ल्यू ने किया है। ऑप्शन नंबर डी होगा इक्यानवे नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। बानवे नंबर प्रश्न है, भारत में नौसेना दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? नौसेना दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो देखिए बानवे के लिए सही जवाब चार दिसंबर ध्यान रखिएगा, एक दिसंबर को एड्स दिवस मनाया जाता है, ठीक है। देखिए बानवे नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। तिरानवे नंबर प्रश्न है, हाल ही में बिहार की स्टेट आइकन किताब मैथिली ठाकुर को कौन प्रदान किया है? कौन प्रदान किया है आप सभी से पूछा गया है प्रश्न, ध्यान रखिएगा यह किताब जो प्रदान किया है ऑप्शन नंबर ए चुनाव आयोग ने किया है। ऑप्शन नंबर ए होगा तिरानवे नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। चौरानवे नंबर प्रश्न है, जर्मनी शांति पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? किसे सम्मानित किया गया है? ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, ऑप्शन नंबर सी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब, सलमान रुश्दी का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है।
चलिए आगे प्रश्न है आपका, देखिए पंचानवे नंबर, हाल ही में भारत ने किस देश को हराकर सैफ चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? चलिए बताइए किस देश को हराया है? तो देखिए पंचानवे के लिए सही जवाब ध्यान रखिएगा, कुवैत को हराया है। कुवैत को हरा करके सैफ चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है, ठीक है। तो पंचानवे के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। मैथ का प्रश्न है, सॉल्व कर लीजिएगा आप सभी लोग, ठीक है। लेकिन इसका आंसर क्या होगा तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, बी होगा, यानी कि 10 आएगा सॉल्व कीजिएगा तो। संतानवे के लिए सही जवाब आपका क्या हो जाएगा तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि डी हो जाएगा, ठीक है, डी आप लोग ध्यान रखिएगा। वही अगर बात कर लिया जाए अंठानवे नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब का, तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। वही बात किया जाए निन्यानवे नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब का, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर यानी कि सी हो जाएगा, किग्रा आएगा, ठीक है। यानी कि कोण का संबंध रेडियन से है तो द्रव्यमान का संबंध किससे हो जाएगा, किग्रा से हो जाएगा। रीजनिंग का प्रश्न है, 100 नंबर प्रश्न है, देखिए इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो क्या होगा इस प्रश्न का सही जवाब, तो ध्यान रखिएगा डी आएगा 123। देखिए यह क्लास टेस्ट का प्रश्न था, इसीलिए आप सभी को मैथ का प्रश्न कम मिला होगा, ठीक है। लेकिन आप सभी का 100 प्रश्न इस सेशन का कंप्लीट हुआ। काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन के प्रश्न है, आप सभी लोग रट्टा मार करके याद ही कर लीजिएगा। एक से दो प्रश्न इस सेट से ही आपके एग्जाम में टपकेगा, ठीक है। इसलिए आप सभी लोग रिवीजन कर लीजिएगा इस सेट के प्रश्न को, और ध्यान रखिएगा इसका pdf मैं टेलीग्राम पर दे दूंगा, वहां से आप लोग बार-बार रिवीजन करते रहिएगा। चलिए तो हम लोगों का जो आज के टेस्ट का 100 प्रश्न था कंप्लीट हुआ। आप सभी लोग कमेंट करके बताइए कि आपका स्कोर अब कितना हो पाया है आज के 100 प्रश्न के इस सेट में। तो देखिए आप सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट में बता दीजिएगा। और देखिए अगर आप सभी को सेशन अच्छा लगा होगा तो सेशन को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं और चाहते हैं कि इस बार एग्जाम को हमें फोड़ना है, यानी कि bihar_police एग्जाम को निकालना है, तो आप सभी के लिए यह चैनल काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से ऑफलाइन क्लास का free of cost test series paid batch का सॉल्व कराया जाता है। तो आज के सेशन को यहीं पर समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं अगले सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।